तो भाई फाइनली इतनी सारी बातें सुनने के बाद, इतनी सारी सीख लेने के बाद, इतनी सारी बुरी भले मैसेजेस देखने के बाद, कमेंट्स देखने के बाद फाइनली अब इनके घर में इस बात की अकल आई है कि दावत करनी है और हज करके आए हैं तो दावत तो बनती है। अच्छा भाई, तो पहले दिन क्या सो रहे थे तुम या इंतज़ार कर रहे थे कि लोग आके पहले आपको सीख दें, बुरा भला बोले, या फिर ये अपना माइंड जो है आपने ये सारी सीख लेने के बाद बदला है? किसने क्या बदला है, कब क्या हुआ है, चलिए आपको बताते हैं। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाली video की नोटिफिकेशंस आपको पहले ही मिल जाए। तो भाई मुझे इस बात का जवाब अभी तक भी नहीं मिला और मैंने अपनी व्यूवर से भी पूछा था कि प्लीज़ मुझे बताइए कि ये लड़का यहाँ पर जो इनका ड्राइवर है ये वाया वाया यहाँ से क्यों जा रहा है। ये डायरेक्ट लखनऊ से जा सकता था, दिल्ली से जा सकता था, कहीं से भी जा सकता था, बल्कि लखनऊ ही ज़्यादा पास था, क्योंकि इसकी बहनोई भाई ये सब आते हैं, बहनें सब आती हैं, या फिर ये लोग उमरा पे गए थे या फिर हज पर गए थे तो लखनऊ से ही गए। तो ये लखनऊ से यहाँ मुंबई क्यों आया और ये मुंबई से क्यों जा रहा है, मुझे इस बात का जवाब नहीं मिला। क्यों ये दो तीन दिन यहाँ पर रुका? पहले यहाँ पे आने की ट्रेन के पैसे खर्च किए, फिर अब यहाँ से फ़्लाइट पकड़ के जाएगा, या बुकिंग ही यहाँ से कराई थी, या इन्होंने कराया था। अब वो तो अपने काम से जा रहा है, वहाँ पर दो साल के लिए जा रहा है ना काम करने के लिए, तो वो कह रही है कि वो साथ में रहते हैं तो फैमिली जैसा हो जाता है, तो या फिर इन्होंने टिकट यहाँ से बुकिंग करी है, क्या चक्कर है भाई ये बेहतर जाने। पर इनको शौक है ज़बरदस्ती की यहाँ पर मंडली को जमा करने का, यानी कि गैंग बनाने का। और यही वजह है कि जो ज़बरदस्ती की गैंग यहाँ पे इसने जमा कर रखी है, इसकी वजह से इसके भाई भाभी और ये सब अलकसा रहे हैं। और भाई मोस्ट अवेटेड वो सीन भी आपको अब देखने के लिए मिल गया, जिसके लिए लोग जो है बार बार कह रहे थे कि ऊपर नहीं जाती है, रिकॉर्ड नहीं करती है, रिकॉर्ड करने का जो है मौका नहीं देते, या फिर उसको परमिशन नहीं है ऊपर जाकर रिकॉर्ड करने की। तो फाइनली सवेरे का टाइम है, क्योंकि मैडम हमारी मैक्सी में बैठी हुई हैं, बच्चे को नाश्ता करा रही हैं, तो चालू ने वहीं पर ही बैठकर चाय पी है। ये भी चालू ने घुमा के कैमरा अपनी तरफ को दिखा दिया। वही वही डिनर सेट के जो कप दिखानी थी ना मैडम, यस यस यस, बस वही वाले उन्हीं डिनर सेट के कपों में वो बैठकर वहाँ पर चाय पी रही है, जिसमें वो अपनी अम्मी के साथ, सॉरी अपनी मम्मी के साथ, यानी कि बच्चे की नानी के साथ बैठकर चाय एंजॉय करती हैं। तो ये जन मैडम का जनाब का उठने का टाइम है, तो इसी टाइम पे वो मैडम वहाँ पे पहुँच गई। अच्छा ये तो बताया नहीं रीज़न क्या था, या तो उन्होंने बुलाया होगा कि हम दावत कर रहे हैं तो क्या मेन्यू रखे हैं, वो क्या खाते हैं क्या नहीं खाते, तो भाई ने डेफिनेटली इसी बात को बात करने के लिए इसको बुलाया होगा। तो जब देखा कि भाई माहौल अच्छा है, हल्का माहौल है और अब जो है इनका मूड भी ठीक है, तो चलो लगे हाथों शूट कर लेते हूँ ताकि मैं अपनी ऑडियंस को ये दिखा सकूँ कि सब नॉर्मल है, आप ऐसा कुछ मत सोचो, इस तरह के मैसेज मत करो। और देखो मैंने भाभी को भी दिखा दिया और भतीजे को भी दिखा दिया। हाय करो हाय करो, तुम्हें जानता भी है वो जो तुम्हें हाय करेगा, वो, वो अपनी मम्मी पापा को ढंग से नहीं जानता भी, तुम्हें क्या जानेगा। जूम इन करके जूम आउट करके बच्चे को शूट कर रही हैं और वो कितनी गंदगी से उसको कैसे दही खिला रही हैं, ये चावल खिला रही हैं, ये पता नहीं क्या खिला रही हैं, खीर खिला रही हैं। पूरा मुंह बच्चे का साना हुआ है और पूरे हाथ अपने साने हुए हैं।
इनके घर में स्पून नहीं है क्या? बड़े ब्रांडेड ब्रांडेड बाउल स्पून बड़े सारे खरीदे थे मैडम ने, आप कहाँ रख दिए वो उठाकर? मैं इसके एक स्क्रीनशॉट लगा रही हूँ, देखो बच्चे का पूरा मुंह सना हुआ है और बस ऐसे ही रिकॉर्ड करने से मतलब। और मैडम ने बता भी दिया दही खा रहा हूँ, ये मेरा फेवरेट है। हद है भाई, डरा रही हो क्या बच्चे को? और ये जो मैडम इसमें दिखा दिखा के इसमें चाय पी रही है ना इस कप में, और जिसको मैडम ने दिखा दिखा के कहा था चार साल से यूज़ कर रही हूँ, वो सत्ताईस सौ रुपये के करीब का है, जिसमें सिक्स मग्स का सेट आता है। और मैडम को लेना है पूरा डिनर सेट, तो भाई कितना ही ज़्यादा महंगा आ जाएगा। चलो बहुत ज़्यादा हुआ दस हज़ार का आ जाएगा, बहुत ज़्यादा हुआ बीस हज़ार का आ जाएगा। लेकिन क्या आपको लगता है कि दस बीस हज़ार रुपये के लिए मैडम जो है वो जनाब पे डिपेंडेंट होगी, जो हर साल नया फ़ोन आता है, हर साल डेढ़ पौने दो लाख का, दो लाख का, ढाई लाख का फ़ोन जो है वो अपने जनाब को दिलाती हैं अपने बिहाफ पर। और उस बीच में कभी बर्थडे आ गया, कभी कुछ आ गया, उस पर भी वो बीच बीच में उनके लिए ऊपर जो है खर्चा करते रहती है लाखों का, तो वो डिपेंडेंट होंगी। बस चोचलेबाजी करनी है इनको। अब वहाँ पे बैठे बैठे चाय पीती हुई दिखा रही है, अम्मी बैठी हुई है, अम्मी को दिखा रही है। तो देखो भाई, अम्मी ने इसमें पिंक सा कलर का, यानी कि पीच सा पिंक से कलर का एक सूट पहना हुआ, जहाँ पे ये बैठ के सवेरे सवेरे चाय पी रही है। इसके बाद हम ये गिनेंगे कि पूरे व्लॉग में अम्मी ने कितने कपड़े बदले और चालू ने कितने कपड़े बदले। और भाई ये बात भी लोग जो है कमेंट कर रहे हैं, तीन दिन से इनकी जो सास है वो भी सेम कपड़े पहन के, वही उनको यहाँ पे क्या हो गया आकर, कम से कम वो मैंने देखा था मुदाहा में जितनी बार भी ये सीन दिखाती थी वो एटलीस्ट मैंने बोला भी था। तो क्या मुझे जो है इस चीज़ के लिए अपनी बात को वापस ले लेना चाहिए कि वो उनको भी इसलिए फील नहीं होता क्योंकि वो खुद भी जो है कपड़े नहीं बदलते हैं, या फिर गांव का माहौल इसलिए है क्योंकि गांव में लोगों के बीच में रहते हैं और यहाँ तो लोग आ ही नहीं रहे, बस वही वही चार लोग रह रहे हैं, तो सोच रहे होंगे कि क्या ही नहाए धोए क्या ही बदले। या मुंबई का वेदर इतना ठंडा है कि उनको ठंड लग रही है नहाने में। नीचे आ गया बाबू। अरे भाई बाबू के लिए क्या कह रही थी वो, एक मोटा हाथी अभी जरा आएगा वक्त, वो भी बताती हूँ कि कैसे उसको कर रही थी और ये सब क्यों किया जा रहा है। अब ये भी दिखा दिया, पूरी परमिशन मिल गई, क्योंकि अब जो ना थोड़ा सा नॉर्मलाइज होता रह जा रहा है, क्योंकि जनाब को वो चाहिए जो कि जनाब कहीं जा रहे हैं या उनका कोई प्रोजेक्ट आ रहा है, और मैडम को भी ये दिखाना है, फिर दावत भी हो रही है, तो भाई एकदम से सडनली तो माहौल हल्का नहीं हो जाता, धीरे धीरे करके माहौल को हल्का किया जाता है। तो उसी माहौल के हल्के माहौल का फ़ायदा उठाते हुए मैडम ने भी, मतलब सॉरी हमारी जो चालू अप्पी है, उन्होंने भी मौके का फ़ायदा उठाया और दिखा दिया भतीजा खेल रहा है, बाबू आ गया, बाबू दही खा रहा है, हाय कर दो, बाय कर दो। शाम हो गई है भाई, और फिर अम्मी का सूट बदल गया, जो सुबह पिंक सा कलर का पीच सा कलर का पहन रखा था, पट्टी वाला दुपट्टा था जिसपे, अब वो फ्लोरल वाला पिंक कलर का पहन लिया है। रात को आई हैं और ये मंगोड़ी बना कर लेकर आई हैं, क्योंकि अब इनको मंगोड़ी पार्टी करनी है। तो अब इनको ये याद आया है इतने कमेंट सुनने के बाद कि मेरे समधी समधन आए हैं तो मुझे अपनी तरफ से एफर्ट लेने चाहिए। मैंने नाश्ता पानी वहाँ पर नहीं कराया उनको, तो लोगों ने भर भर के कमेंट करे, क्योंकि सारे बच्चे जो ना ये भी सब कमेंट्स पढ़ते होंगे और इन्होंने ही पढ़ पढ़ कर बताया भी होगा कि कैसी बातें हो रही हैं, कैसी बातें नहीं हो रही, क्योंकि अम्मी को भी तुम कम मत समझो, डेफिनेटली इनको ये कहती होंगी कि क्या बातें हो रही हैं, लोग क्या कह रहे हैं, चालू के फ्रेंड्स क्या कह रहे हैं, हमें पढ़ के बता दो ना बेटा है। तो उन्होंने जब पढ़ कर बताया तो अब बेचारी को शर्मिंदगी हो गई है। तो मंगोड़े नीचे से बना कर लेकर आई हैं चाय पार्टी करने के लिए। अब ये तो देखो वो आठ बजे आ गई है, यानी कि रात के आठ बजे इनके ये मंगोड़े पार्टी चली है, जो कि पाँच बजे लोग जो है इस तरह के स्नैक्स और ये सब जो है एंजॉय करते हैं। तो वो कहती है तुम जल्दी आ गई है, इसका मतलब उसका आने का टाइम जो है रात का दस बजे का है क्या कोचिंग से, जो वो आज आठ बजे आ गई है। तो ये हैरान हो रही है, क्या लाई है मंगोड़े और चटनी। भाई अम्मी की खुशी का ठिकाना नहीं है कि मैंने तो किला जीत लिया भाई, मैंने मंगोड़े और चटनी बना के। वो अलग बात है कि हो सकता है बनाए भी इस लड़की नहीं हो पिज़्ज़ा ने। मुझे लगा तुम दस बजे आओगी, आज जल्दी आ गई। तो मतलब ये आठ बजे, रात के आठ बजे आने को ये जल्दी कह रही है। चलो भैया हो सकता है उसका अपना टाइमिंग हो। पर चलिए बात करते हैं वापस से इनकी सास की। उसी सूट में घूम रही है जिस सूट में वो वहाँ पर उनका होटल देखने के लिए गई थी, रेस्टोरेंट देखने के लिए गई थी। और अम्मी का उसके बाद से तीसरी चौथी ड्रेस हो गई है ये। तो मैंने कहा ना सुबह कुछ और पहन रखा था जब वहाँ पे चाय पी रही थी, और शाम को अम्मी ने ये पिंक कलर का सूट पहन लिया है। और अब ये देखिएगा कि पूरे व्लॉग में अम्मी कितने कपड़े बदलती हैं। और वो लड़का जो है वो इशारे से पूछ रहा है कि टीवी पर आता है आपका भाई कहाँ है, मुझे उससे मिलना है, मुझे उसके साथ फ़ोटो खिंचवाना है, मैं उसको टीवी पे देखता हूँ, वो बंदूक से, गोली से, फाइटिंग से, इन सब चीज़ें उसके फाइटिंग सीन देखता हूँ। तो वो जो है इशारे कर रहा है और जब चालू जो है अब एक्सपर्ट हो गई हैं भाई साइन लैंग्वेज में, और वो उसको बता रही हैं ये क्या कह रहा है। कहते हैं नीचे नीचे, क्योंकि ये तो सेवन्थ फ्लोर पर रहते हैं और वो नीचे रहते हैं। तो कहते हैं वो मुझे तो दिखे ही नहीं। तो कहते हैं अरे भाई अपने घर में जाके सो रहा होगा अभी वो, देख लो कैसे बदतमीजी से पेश आ रहा है। अम्मी बता रही है कि चलना अभी नौ बजे चलना। तो देखो मैंने कहा था ना आठ बजे का टाइम हो रहा है तो नौ बजे के करीब चलना। ससुर के सामने बैठ के नाइट सूट में और जालीदार दुपट्टा ओढ़ के, देखो भाई जब जालीदार दुपट्टा है और उसमें जब अंदर का नाइट सूट चमक रहा है तो डेफिनेटली बाल वाल भी, भी चमक रहे होंगे। तो ये एक हिजाबी को शोभा देता है। क्या ये ये हिजाब है, इसी को हिजाबी कह देते हैं। तो यहाँ पे चल रही है फ्रेंड्स मंगोड़े पार्टी, और वो भी बैठने की जगह नहीं है, जमीन पर बिठाकर। अब इतनी अकल के बाद कम से कम इतना सोच लिया होता कि वहाँ डेल्टा वाले घर में बेकार में वो एल शेप का जो तुम्हारा काउच था, सोफा था, वो ऐसे ही पड़ा हुआ था, कम से कम उसको ले आती, यहाँ पे डाल देते उसको, ताकि बैठने उठने में आसानी हो जाती। बुजुर्ग लोग हैं भाई, उठने बैठने में उनको दिक्कत होती है। मुझे कोई दिक्कत नहीं है कि नीचे बैठकर खाना चाहिए, वो तो एक अच्छी बात है, लेकिन अगर कोई बुजुर्ग हो जिनको घुटने मोड़ने में, उठने में तकलीफ़ होती हो, बैठने में तकलीफ़ होती हो, तो उनको बार बार ज़मीन पर बिठाना फिर उठाना, ये तो अलग बात है ना। अगली फरमाइश है, वो कह रहे होंगे ना गुलगुले खाने से या मंगोड़े खाने से अब हमें याद आ गई है कि रमज़ान में ऐसे खाते थे, तो कह रही है शुगर फ्री गुलगुले बना देना पापा के लिए, और बीच की बात जो है वो कट कर दी गई है। अब वो बताते हैं कि भाई ये जाने के लिए कह रहा है क्योंकि भाई से मिलने के लिए कह रहा है। भाई मैं बताऊँ सचमुच में मुझे ना रिव्यू करते हुए भी बहुत सुपर बोरिंग लग रहा है, क्योंकि बहुत ही सुपर बोरिंग व्लॉग था। भाई से मिलने के लिए तैयार हो रहा है, कभी हमसे मिलने के लिए भी तैयार हो रहा है। भाई तुम जब कहीं जाते आते नहीं हो, तुम कोई वैल्यू नहीं रखते, तो तुमसे मिलने के लिए कोई तैयार क्यों होगा भला। और वो जो महारानी है ना, वो मंगोड़े खा के थक गई है, तो वो बेड पे आराम करने के लिए गई है, क्योंकि अब वो जो खाया है ना उसको लेटे लेटे ही तो पचाना है। भाई से मिलने जा रहा है तो क्या टीवी वालों से मिलने जा रहा है, तैयार हो रहा है। भाई सीधी सादी हिंदी आती है तो सीधी सादी हिंदी बोल लो। तो फ्रेंड्स बहुरा भाई से मिलकर आ चुका है, यानी कि कोई साथ में नहीं गया है, ना चालू गई ना फनी गया है। और उसको मेरे ख्याल से जो भेज दिया होगा ना, उसको पेहान के साथ भेज दिया होगा कि जाओ तुम जाके मिल के लाओ, लेकिन एक फ़ोटो ज़रूर लगा दिया, क्योंकि उसने कहा होगा ना कि मुझे एक फ़ोटो खींच के दे दो, तो बस एक फ़ोटो ज़रूर लगा दिया होगा, तो उन्होंने वो व्लॉग में दिखा भी दिया। क्योंकि इतने अच्छे रिश्ते नहीं हुए हैं भाई अभी कि तुम जाओ और उसको नॉर्मल कर कर दिखाओ। हाँ भाभी के साथ बात अलग है, क्योंकि वो तो है ही ऐसी, वो जब चाहे अपने हिसाब से ढल सकती हैं, जब चाहे अपने हिसाब से स्ट्रिक्ट हो सकती हैं। बिना बात की पाँच मिनट का व्लॉग जो ना इसी बात पे खींच दिया, ये इसको भाई से मिलना है, ये तैयार हो रहा है, ये तैयार होकर जा रहा है, ये फ़ोटो खींच के आया है, इसको उनसे मिलना है जो टीवी पर फाइटिंग करते हैं। और फिर अब ये डर रहा था, इसका दिल काँप रहा था, पाँच मिनट का व्लॉग खामखा के खींच दिया। तो फ्रेंड्स सबने तो टेस्टिंग कर लिया, आज टेस्टिंग करेंगे मम्मी पापा हमारे होटल की। तो भाई जब तुम रेस्टोरेंट में लेकर गए थे तो वहाँ पे मम्मी पापा को बनवा के कुछ खिलवाया नहीं था क्या? और अब ये बहाना है क्योंकि घर में खाना नहीं बनाना है, इसलिए चलो भाई वहाँ से मंगा मंगा के खा लेते हैं, क्योंकि वहाँ जो लोग रह रहे हैं, जो वहीं रहकर काम करते हैं, उनके लिए तो डेफिनेटली वहाँ पे खाना बन ही रहा है, तो चलो एक्स्ट्रा बनवा लेते हैं कि घर पे ला के खिला देते हैं। और अब चलो भाई नीचे वाली जो फैमिली है, यानी कि मेरे ससुराल वाले की जो फैमिली है, उनकी भी दावत कर लेते हैं और उनको भी खाना ऊपर खिला लेते हैं। तो ये सारे काम तो उस दिन भी किए जा सकते थे जिस दिन तुम आए थे। उस दिन बुलाते सबको कि आओ साथ में बैठकर नाश्ता पानी सब खाओ, हमने खाना बाहर से मंगा लिया है। मैंने कहा था ना ये डेफिनेटली कुछ जो है अनबन कर कर आई थी, अपनी माँ से लड़ाई झगड़ा कर कर आई थी, फिर इसने खाना मंगा लिया है, फिर ऊपर बैठा के खाया है, क्योंकि ये इसके रेस्टोरेंट से खाना नहीं आया था, कहीं और से इसने ये खाना मंगवाया है। वेज खाना भी मंगाया था और नॉन वेज खाना भी मंगाया था, उसकी पैकिंग वगैरह सब बता रही है, क्योंकि वहाँ से आता है पॉट में बर्तनों में भर के। मैंने कहा था ना वहाँ से जो खाना आता है तो भगोनों में अच्छी तरीके से पैक होकर आता है, और अब देख लो भगोने उतार रहे हैं गाड़ी में से, तो अच्छी तरह से पैक होकर ही आए हैं वो। देखो जरा स्क्रीनशॉट लगाया है तो बड़े सबको इकट्ठा। आवा कहाँ है, ये कहाँ है, फनी कहाँ है, सनी कहाँ है, रेहान कहाँ है, नान कहाँ है, पिज्जा कहाँ है, सबको इकट्ठे करके, क्योंकि दिखाना है ना, लताड़े जो पड़ी हैं, गालियाँ जो सुनने को मिली हैं, इतना सब सुनने के बावजूद ये लोग जो है ना जब जाके थोड़ा नॉर्मल होते हैं, तो क्या पहले नॉर्मल इंसानों की तरह से नहीं सोच सकते जैसे आम घरों में सब चीज़ें होती है। चलो ऊपर खाना आ गया, चलो ऊपर खाना आ गया, चलो ऊपर खाना आ गया। वो दुपट्टा ढंग से ओढ़ा नहीं है, कैमरा लेके पहुंच जाते हैं, वो बेचारी जल्दी से उठ के अपना दुपट्टा ओढ़ के सर ढक रही है। इन लोगों को तो बिल्कुल शर्म लिहाज नहीं है, कम से कम कैमरा लेके कहीं पे घुसने से पहले सोच तो लिया करें कि क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। देखो जरा मैंने एक स्क्रीनशॉट लगाया है, जैसे ये कैमरा लेके वहाँ पे फ्लैश ऑन करके घुसा है ना, उसकी मम्मी ने फट से दुपट्टा उठा के फटाफट से ओढ़ने की कोशिश की है। आ गया खाना, चलो रुखसाना बाजी लगाओ खाना फटाफट। अरे भैया पहले खाना तो खा लेते हैं, उसके बाद तो कर लेते। भाई साहब कितना फैलावड़ा पड़ा के सारा बैठी हुई है, इस औरत को बिल्कुल शर्म नहीं है। ये मतलब कपड़े पहनती है, यूज़ एंड थ्रू कर देती है, और मतलब दुनिया भर के कपड़े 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 कपड़े। इसको इतना सलीका नहीं है कि एक सूट निकालना है तो ऐसे हाथ रख के एक सूट निकाल ले, बाकी का सब जमा के रख दे। इतनी बूढ़ी हो गई है ये चौंतीस साल की औरत। अगर कोई छोटा बच्चा ये अपनी अलमारी ख़राब करे तो समझ में भी आता है, ये लड़के ऐसे होते हैं उनको संभालना नहीं आता, वो अपना लेने से मतलब है।
वो बिगाड़े तो समझ में भी जाता है, लेकिन ये चौंतीस साल की औरत इतनी बड़ी हो गई है, क्या तो सिखा रही है दूसरों को, और क्या इसको देखकर लड़के बच्चे क्या सीखेंगे। कपड़े नहीं मिलते तो नाइट सूट में दो दो दिन गुजार देती है। जैसे वहां पे भाई उसने एक नाइट सूट को कितना रगड़ा था, बार बार उसे पहन रही थी, बार बार उसे पहन रही थी। कहती है ये इतने सारे कपड़े फैले हुए थे, परवीन को लगा था अम्मी पापा आएंगे तो उसने ये सारे कपड़े वहां पे फेंक दिए थे, तो हमने सोचा अब इनको हम लगा देते हैं। भाई कपड़ों की क्या बुरी गत बना रखी है इसने। तो फ्रेंड मैं नीचे वाले लोगों को भी दावत दे के आ गया हूँ। ये दावत उस दिन क्यों नहीं दी थी जब साथ में नाश्ता करते, खाना खाते, साथ में खाना खाते ना, या खाना सिर्फ अपने घर वालों के लिए मंगाया था तुमने, ससुराल वालों के लिए नहीं मंगाया था। वैसे ही दावा करते थे हम साथ साथ हैं, हम ऐसे हैं वैसे हैं। भाई तुम भूल जाते हो कि तुम ससुराल में रहते हो, तो तुम्हें ससुराल वाले अगर महीनों तक तुम्हें खाना खिला रहे हैं, क्योंकि तुम ऊपर बनाते कब हो, तो एक दिन तो तुम उनको भी खिला सकते हो ना मंगा कर अपने घर वालों के साथ में। और देखो जरा एक स्क्रीनशॉट लगा रही हूँ, हर चीज़, चाहे अच्छे कपड़े हो बुरे कपड़े हो, एक बार के पहने हुए हो नहीं पहने हुए हो, देखो इसने पूरे कपड़ों की क्या गत बनाई हुई है। तुमने ये सारे कपड़े फैलाए हुए, हम सोएंगे कहाँ पर? अभी मैं कर लूंगी ये सारे कपड़े। भाई अगर तुम करने वाली होती तो आज तुम्हें चार पाँच दिन हो गए यहाँ पे आए हुए, तो तुम कब का कर लेती, क्योंकि तुम्हारे आने से पहले परवीन ने फैलाए थे ये कपड़े। और उसको देखो जरा शीशे में दिख रहा है सामने से, क्योंकि व्लॉग बना रहा है और सामने से शीशे में देख के कैसे हुक्म चला रहा है, हाथ दिखा दिखा के। तुम पहले खाना खाओ, चलो आ जाओ। तो फ्रेंड्स देखो इनने यहाँ देखो क्या हालत बना रखी है भाई साहब, पूरा कमरे में कपड़े ही कपड़े, कपड़े ही कपड़े। ये देखो कपड़े ही कपड़े, कपड़े कपड़े। ये देखो पूरा sabakajahaan यहाँ पे सारा फैला पड़ा है। तो तुम्हें शर्म नहीं आती? तुम वैसे तो तुम कुछ और काम करते नहीं हो, तो भाई और कुछ नहीं तो अपनी बीवी की हेल्प कर दिया करो ये सारे कपड़े समेटने में। करते ही क्या हो, बस खाना पीना कैमरा उठाना, खाना पीना कैमरा उठाना, फ्रेंड ये फ्रेंड वो। अरे भाई क्या एक ही फ्रेंड देखता है क्या? कह रहे हैं कि अब मम्मी पापा जो है खाना टेस्ट करेंगे और कृष्णा भी टेस्ट करेगा। अब वो कृष्णा तो भाई गुप्ता जी का बेटा है, तो वो कैसे टेस्ट कर ले, वो तो वेजिटेरियन है। तो उसने जाके चालू से कहा होगा कुछ और हंस रहा है वो, तो कहती है वेज है क्या नहीं है, तो कहता है वेज नहीं है। भाई ऐसा तो नहीं हो सकता, जब कोई किसी के यहाँ पे आया हुआ होगा तो डेफिनेटली उसने <laughs> मंगाया ही होगा, पर आदत है ना छेड़खानी करने की। वेज है क्या नहीं है बताओ बताओ। हाँ है ना वेज, मटन वेज है, मटन वेज। अच्छा भाई खुद तो कम से कम जो जैसे हो वैसे हो, दूसरे की भावनाओं की तो कदर करना सीखो। तुम एक वेजिटेरियन से बार बार ये कह रहे हो कि मटन वेज है मटन वेज है, ये तुम्हारी घटिया हरकत ही तो थी जो एफ आई आर करने की नौबत आ गई थी। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ जल्दी आ जाओ, जैसे ऑटो वाले लगाते हैं ना, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, bus stand bus stand bus stand, railway station railway station, बिल्कुल <laughs> वैसे ही सबको बुला रहा है भेड़ चाल में सबको। भाई पहले बस में काम करते थे, कंडक्टर थे क्या, इसीलिए गुटखा खाने की आदत पड़ गई है। देख लो भाई अम्मी का तीसरा सूट बदल दिया गया है। चालू सुबह से उसी नाइट सूट में घूम रही है भाई, और अम्मी का ये तीसरा जोड़ा बदल दिया गया है। और पिज्जा का भी वही सूट है जो उसने पहना हुआ था, क्योंकि अम्मी दावत में आई हैं तो वही सूट पहन के कैसे आ सकते हैं जिसमें वो सो रही थी। जब फनी ने जाकर वहां पे जगा दिया था कि चलो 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 आओ आओ खाना खाना आओ, तो अम्मी बड़े आराम से ब्लैक कलर का नया सूट बदल कर आई हैं। और फ-, चालू हंस के बता भी रही है, जता रही है, क्योंकि खुद तो सुबह से उसी में घूम रही है, खुद की सास ने कपड़े नहीं बदले हैं।
अम्मी सूट बदल बदल के आ रही हैं दावत में। अरे भाई अम्मी के पास सूटों का भंडार है और वो ना केवल उसको तमीज़ से भी रखती हैं, तुम्हारी तरह थोड़ी ना, तुम्हारे पास भी भंडार है लेकिन तुम तमीज़ से नहीं रखती हो, पहनती हो फेंक देती हो, पहनती हो और फेंक देती हो, क्योंकि तुम इतनी चौंतीस साल की बूढ़ी औरत हो रही हो लेकिन तुम्हें इतनी सेंस नहीं है कि अपनी चीज़ों को किस तरह से रखते हैं। तो फनी कहता है तो क्या हुआ, अच्छा तो है, मतलब उसको लग रहा है कि जो चीज़ तुम बोल रही हो वो तुम बिना वजह की भी बोल रही हो, उसको उसका कोई मतलब नहीं है, लेकिन फिर भी दांत फाड़ के बोल रही है। क्यों? क्योंकि खुद ने तो वो सुबह से उसी नाइट सूट में घूम रही है ना, चाय पी ली, खाना खा लिया, डिनर अप करने के लिए बैठ गई है उसी में ही, ना नहाना ना धोना ना कपड़े बदलना। फुकसाना बाजी तुम भी बैठो, आज आज हम खिलाएंगे। और देखो भाई बिस्लेरी की बोतलें, इनके घर में जग ग्लास कुछ नहीं है, बस बोतलें रख दो। और इतना प्लास्टिक यूज़ करते हैं भाई, इन्वायरमेंट का इतना ख़राब करते हैं लोग। क्यों नहीं भाई, एक काम करो, जिनको भी बुरा लग रहा है ना कि तुम्हारे इन्वायरमेंट को ये लोग ख़राब करें, रिपोर्ट मारो इनकी कि कितना प्लास्टिक यूज़ करते हैं, कितनी बोतलें, ये सब कुछ करना है। एक आरओ नहीं लगवाया जा सकता था, कांच के जग में आराम से भर के पानी नहीं रखा जा सकता था, गिलास नहीं रखे जा सकते थे, पर नहीं बोतलों में रखेंगे जी। तो एक काम करती ना, वो जो छोटी छोटी बोतलें आती है ना हंड्रेड एम एल की, टू हंड्रेड एम एल की, वो मंगा लेती ना, ताकि वो मुंह अड़ा के उसी से पी लेते, गिलास की भी जरूरत नहीं पड़ती है। दो दो लीटर की क्यों, एक एक लीटर की क्यों मंगा रखी है। तो आदत डाल लें तो मैं होटलों में बैठ के खिलाने की कि कैसे होटल में बैठ के खिलाते हैं, तो तुम क्या वहाँ वेटर का काम करने वाले हो? <laughs> कर लेना फनी भाई, वैसे भी तुम्हारा काम ही किया है, तुम मैथ में तुम कमज़ोर हो तो तुम वहाँ पे गल्ला भी नहीं संभाल सकते, तो तुम एक काम करना, तुम वेटर का ही काम कर लेना। भी तुमने कहा था कि एक पैसे बच जाएंगे तो फिर एक वेटर के भी पैसे बचा लेना, तो वेटर का भी काम कर लेना, फिर वैसे भी तो अपना ही तो रेस्टोरेंट है, तो कोई भी काम कर सकते हो आप। तो यहाँ पे अब टेस्टिंग स्टार्ट हो चुकी है, तो यहाँ पे ये लोग टेस्ट करेंगे फिर बताएंगे, और फिर मैं सबके मुंह पे कैमरा मार के पूछूंगा खाना कैसा लगा, खाना कैसा लगा, खाना कैसा लगा, जैसे तुमने बनाया हो। चलो सबसे पहले तुम्हारा व्यू रिव्यू लेते हैं। नहीं नहीं हमारा तो बहुत बार ले लिया है। नहीं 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 पहले तुम बताओ, खाना तो बहुत अच्छा है, जैसे हमेशा अच्छा से होता है। भाई तुम तो अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनोगे ही, लेकिन यहाँ सारे मुंह मियाँ मिट्ठू बन रहे हैं क्योंकि पता है व्लॉग शूट हो रहा है, अपना ही रेस्टोरेंट है। होता अगर कहीं और रेस्टोरेंट आता तो तुम असलियत बताते, क्योंकि तुम्हारी तो घटिया आदत है, तुम दूसरों की चीज़ों में नुक्स निकालते हो और अपनी चीज़ों को बढ़िया है, हाँ अच्छा है, हाँ चालू बहुत अच्छा है, चालू बहुत अच्छा है, चालू अच्छा है, चालू चालू अच्छा है, चालू। सबके सबकी लैंग्वेज में एक ही लाइन होती है, अच्छा है, बहुत अच्छा है। हम सब यहाँ पे चिकन मटन बैठकर खा रहे थे, तो भाई ये भी बता दिया होता कि तुमने उस बेचारे कृष्णा के लिए क्या मंगाया है। वो अपने नाखून खा रहा है पीछे बैठा हुआ, देखो जरा एक स्क्रीनशॉट लगाया है, पीछे बैठ के अपने नाखून खा रहा है। एक चीज़ और बताती हूँ, देखो अगर आप देखोगे चालू के पीछे इसके जो है ना वो ट्रॉफीज़ रखी हुई हैं, जो ट्रॉफीज सो कॉल्ड बिना वजह की भी इसको ट्रॉफीज एनजीओ ने और पता नहीं किस किस ने इसको दे दी है, तो उनको ला के यहाँ पर सजा लिया, जबकि एक ट्रॉफी उनमें से टूट भी गई थी, उसको भी ला के सजा रखा है। लेकिन जिसने अपने प्यार से क्ले से कुछ बना कर दिया था उसको गांव में छोड़ा ही है, क्यों नहीं लेकर आई? उस दीवार पे शोभा बढ़ाते ना उसको भी वहाँ पे रख के, जिससे कि दिन रात वो दिखाई देता और भेजने वाले का दिल खुश होता कि देखो मैंने इतनी मेहनत से बना के भेजा उसको, उसने अपने घर में रखा हुआ है। देखो जरा एक स्क्रीनशॉट भेजा जो इसको जब मोदाहा में किसी ने क्ले से कुछ बना कर भेजा था, बहुत अच्छा है, बस लोगों को अच्छा लगे तो उसमें इतना रो रो के बोलने की क्या जरूरत है कि तेरे को कुछ डाउट है क्या कि मेरे को अच्छा लगा है तो लोगों को अच्छा लगेगा क्या नहीं लगेगा।
वो तो जब की बात है जब ये खुलेगा, जब जेन्युइन लोग रिव्यूज़ जो है ना तुम्हारे उस पोर्टल पे या उस पे जो है होटल पे, रेस्टोरेंट पे जब तुम जेन्युइन रिव्यूज़ आएंगे ना तब। हाँ भाई ये बात तो है, कुछ दिन तो वो बड़े ज़ोरों शोरों से चलेगा। क्यों? क्योंकि उनको चालू को देखना है, फ़नी को देखना है। लेकिन कितनी बार किसको देख लेंगे भाई लोग। एट the end क्या खाने के लिए जाते हैं वहाँ पर रेस्टोरेंट में, और अगर वहाँ पे खाना अच्छा मिलेगा तो बार बार जाएंगे, और खाना अच्छा नहीं मिलेगा तो एक बार जाकर ही फिर वो दोबारा नहीं जाएंगे। तो डिपेंड करता है कि आप अपनी क्वालिटी, हालांकि वो कोई ख़ास बहुत बड़ा रेस्टोरेंट नहीं है, तो कोई छोटा सा ही, क्योंकि हॉल कोई ज़्यादा ख़ास बड़ा नहीं है उसका। लेकिन अगर क्वालिटी अच्छी रखोगे, क्वांटिटी अच्छी रखोगे, इन्वायरमेंट अच्छा रखोगे, प्रेजेंटेशन अच्छा रखोगे तो लोग डेफिनेटली दोबारा जाएंगे। और अगर इन चीज़ों में से कुछ नहीं होगा तो लोग फिर बचेंगे। और होटलों का तो भाई यही है, अगर आपका खाना अच्छा रहा, आपकी सर्विंग अच्छी रही तो लोग वहाँ पर जाते हैं, और अगर ये दोनों चीज़ों में कमी हो जाती है तो फिर लोग पलट कर नहीं जाते हैं। और इसी चक्कर में हर कोई जो होटल बिजनेस है ना उसको मेंटेन नहीं कर पाता है। तो पॉडकास्ट ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, इसको मैं यहीं एंड करती हूँ। इसका पार्ट टू बनाऊंगी तो प्लीज़ वो ज़रूर देखिएगा और अपने पॉइंट ऑफ व्यू मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। video पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट video में।